सब से पहले आज़ हम बात करेंगे उस पोस्ट की जिसके जरीए ये दावा किया जा रहा है कि ये बोनिका खन्या नाम की पाइलेट ने सुझभूज और साहस का फरुश्वा देते हुए एक सुझभूज और लोगों की जान बचा ली सोशल मीडिया पर इस महिला पाइलेट के लिए तारिफों की बारिश हो रही है परताल में आगे इस वारल दावे का पूरा सच आपको दिखाएंगे हमारे दूसरी ख़वर में हम उस वारल दस्फिर की परताल करने वाले हैं जिसके जरीए दावा किया जा रहा है कि बांगला देश में बार के रूप में जो आफ़त आई है वो हिंदू हमले की वजह से है क्योंकि अभी जब बांगला देश में आशांती फैले थी तो कई हि स्लिम लोगों ने हमले किये थे इसलिए बांगला देश के लोगों को पानी में घुसकर नमास पढ़नी पड़ रही है परताल में आगे वारल दावे का पूरा सच आपको दिखाएंगे जो चलिए शुरू करते हैं फैक्ट चेक सोशल मीडिया पर एक महिला पाइलेट की तस्वीर को शेयर करते हुए उज़र दावा कर रहे हैं कि पटना से दिली जा रही फ्लाइट में आग लगने का मामला सामने आया है आग लगने के बावजूद कैप्टन मौनिका खन्ना ने सिंगल अंजन पर प्लेन चला कर 119 लोगों की जान बचा ली लेकिन जब वारल पोश्ट का फैक्ट ट्रैक किया गया तो क्या सच और क्या जूट सामने आया देखिए इस रिपॉर्ट में अभी हाल ही में नेपाल के राजधानी काटमांडू के त्रिववन इंटरनेशनल एरपोर्ट पर विमान दुर्खट्टा में 18 लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी जब कि ब्राजिल में हुए विवान हादसे में 62 लोगों की मौत हो गए थी ऐसे में सोशल मीडिया पर एक वाइरल पोस्ट सब का ध्यान अपने और खीच रहा है पोस्ट में एक तरफ महिला पाइलट की तस्वीर है और दूसरी और एक विमान की तस्वीर और उस पर लिखा हुआ है कि पटना से दिल्ली जा रहा विमान में आग लगने की बाद कप्तान मोनिका खन्ना ने सिंगल इंजन पर प्लेन चला कर 191 यात्रियों की जान बचाई भारत माता की इस साहसी बेटी पर गर्भ है कैप्टन मोनिका खन्ना स्पाइस जेड विमान कंपनी की एक्सपिरियंस्ट पाइलट है उन्हें बच्पन से ही आस्मान में उडान भरने का शौक था फ्लाइट सुडाने के लिए मोनिका ने पढ़ाई के साथ साथ कड़ी मेहनत भी की है कहा जाता है कि एक पाइलट में धैरे होना चाहिए मोनिका ने आग लगे प्लेन की सिर्फ लेंडिंग कराकर इससे साबित कर दिया इस ख़बर को हालिया मामला समझ कर शेयर किया जा रहा है और यूजर्स मोनिका खन्ना नाम की पाइलट की तारीफ में कसीदे गड़ रहे है सोचल मीडिया के अलग-अलग प्रिक्फॉन पर ये वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है दरसल सोचल मीडिया पर ये पोस्ट तेजी से वाइरल हो रही है क्योंकि इस पोस्ट को देखकर हर कोई हैरान हो रहा है और बिना सोचे समझे तारीफ के पुल बांध रहा है पोस्ट के साथ एक फोटो अटेच है इसमें एक पाइलिट की ड्रेस में एक महिला दिख रही है इनका नाम मोनिका खन्ना बताय जा रहा है और कहा जा रहा है कि विमान में आग लगने पर इन्होंने सिंगल इंजन का इस्तिमाल करके प्लेन को सकुषल लेड करा लिया ऐसा करके इन्होंने एक सो इंक्यानवे लोगों की यातिनियों की जान बचाई है ऐसे में वाइरल पोस्ट का सच और जूट क्या है यह जानना बहुत जुरूरी हो गया था लियाजा ऐसे में हमने इस वाइरल पोस्ट को सवालों की कसोटी पर कसाब तो बड़े सवाल निकल कर सामने आते हैं पहला सवाल ये कि वाइरल पोस्ट में दिख रही महिला आखिर है कौन और दूसरा सवाल ये कि कहीं पुरानी तस्वीर को हाल फिलाल का बता कर भ्रहम फैलाने की कोशिश तो नहीं की जा रही ये भी बड़ा और रहम सवाल था हमने इन दोनों सवालों की बीचो की सच्चाई जानने की कोशिश की है आप भी देखिए सच क्या है अपनी परताल को शुरू करते हुए सबसे पहले हमने की वर्ड की मदद से सर्च किया सर्च किये जाने पर हमें निउस वेब साइट पर 20 जून 2022 को पब्लिश हुई एक रिपोर्ट मेली इस रिपोर्ड के मताबिक बिहार के राजधानी पट्ना में स्पाइस जेट के विमान की मर्जंसी लेंडिंग कराकर चालक डल समेथ 191 लोगों की जान बजाने पर कैप्टन मोनिका खन्ना की देश भर में वहवाही हो रही है एक पक्षवी के टकराने के बाद विमान के एक इंजन में आग लग गई थी स्पाइस जेट की पाइलट मोनिका खन्ना फ्लाइट SG-723 की पाइलट इन कमांड थी और पक्षवी के टकरानी के बाद आग लगने पर उन्होंने तुरंट संबंधित इंजन को बंद कर गया था और इसके बाद बगैर किसी हरबड़ी के दिल्ली के लिए रवाना हो चुके विमान को पुना पटना एयरफोर्ट पर सुरक्षे तुदार लिया 20 जून 2022 की एक और रिपोर्ट के मुताबिक पटना से दिल्ली के लिए उड़ने के तुरंट बाद स्पाइस जेट के विमान के एक इंजन में आग लग गई थी विमान में दो बच्चों समयत 185 यातरी सवार थे और साथ में 6 क्रू मेंबर भी थे हालाद खराब हो सकते थे लेकिन पाइलेट इन कंट्रोल मोनिका खन्ना ने सूजबूज और समझदारी से काम लिया और फर्स्ट ओफिसर बल प्रीट सिंग भाटिया के सायोग से विमान को पटना एयरपोर्ट पर सुरक्षित पतार लिया इस 19 मिनट की फ्लाइट के दोरान यात्रियों की ही नहीं बाकी सभी लोगों की सांस अठकी रही जब एक इंजन पर पटना जैसे मुश्किल एयरपोर्ट पर कैप्टन मोनिका ने विमान को सपूछल लैन करा लिया तब सबने रहत की सांस लिकी इस बहादूरी और सूजबुच के लिए देश अब कैप्टन मोनिका खन्ना की तारीफ कर रहा है इस रिपोर्ट में मोनिका खन्ना की कई तस्वीरे हैं उसमें से वाइरल तस्वीर भी है इस मामले पर एक और वेबसाइट पर भी 20 जून 2022 को पबलिश हुई रिपोर्ट मिली इस रिपोर्ट में भी वही जानकारी सामने आ रही थी इसके बाद हमने सोशल मेडिया का रुख किया तो हमें मोनिका खन्ना की फोटो के साथ कई पोस्ट मिली जो 19, 20 और 21 जून 2022 को शेयर के गए थे इन सभी पोस्ट में कैप्टन मोनिका खन्ना की तारीफ की गई थी इस तरह से हमारी परताल में ये साफ हो गया कि वाइरल पोस्ट सही तो है लेकिन दो साल से ज़दा पुराना है यानि पुरानी घटना को हाल फिलहाल का बता कर लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है टीम फैक्ट चेक, गुटनिस टुडे मौनसून का सीजन चल रहा है और भारते नहीं परोसी देशों में बारश से लोगों की मुश्किल बढ़ गई है बांगलादेश और पाकिस्तान में बार से बुरा हाल है ऐसे में एक तस्वीर तेरी से वारल हो रही है जिसमें कुश्लो की कमरे में सीने तक पानी में नमास पड़ रहे है इस तस्वीर को बंगलादेश का बताए जा रहा है और दावा किये जा रहा है कि ये फल उनको अपनी करनी की वरह से मिला है लेकिन जब हमारेल पोस्ट का फैक्ट ट्रेक किया गया तो क्या सच और क्या जूट सामने आया देखिए इस रिपॉर्ट में सियासी उठापटक और हिंसा के बाद बंगलादेश के लोगों पर बार का कहर तूट पड़ा है इस बार से बंगलादेश में लाखों लोग प्रवावित हुए हैं लोगों को सुरक्षित निकालने का काम भी चल रहा है और प्रवाववतों के लिए उचीत स्थान पर रहने और खाने की विवस्था की जा रही है इसी आफ़त के बीच सोशल मेडिया पर एक पोश्ट सुरक्यों में आ रहा वारल हो रही तस्वीर में एक कमरा देखा जा सकता है जिसके अंदर दरजनों मुसलिम लोग नमाज अदा करते हैं नजर आ रहे लेकिन जहां वो नमाज पड़ रहे हैं वहां उनके कंदे तक पानी भरा हुआ है इसी फोटो को लोग केजी से शेयर कर रहे हैं लोगों का दावा है कि ये फोटो बंग्रादेश की हालिया स्थितिकी है जहां बाड़ आई है वारल तस्वीर को बंग्रादेश का बताकर इसे हाल ही में हिंदूओं पर हुए हमलों से जोड़ा जा रहा है ये कहने की कोशिश की जा रही है कि शेख हसीना के देश शोड़ने के बाद हुए हिंसा में मुस्लिमों ने जो हिंदूओं के साथ किया उसका फल बंग्रादेश के लोगों को अब मिल रहा है ऐसा लिखते हुए लोग फोटो को बंग्रादेश में आई बाड़ का बता रहे है इस तस्वीर को सोशल मेडिया के अलग-अलग प्रेटफॉर्म पर सैक्रों लोग शेयर कर चुके है दरसल सोशल मेडिया पर ये फोटो तेरी से लगतार वाइरल हो रही है तस्वीर में चुकि भाड़ की बात की गई है और भाड़ के बीच नमाज पढ़ी जा रही है ऐसे में ये कहा जा रहा है कि बंग्लादेश में लोगों को जो कस्ट जेलना पड़ रहा है वो इसलिए है क्योंकि इन लोगों ने बंग्लादेश के हिंदूों पर बहुत ही जुल्म किया है लहाज ऐसे में हमने इस वाइरल वीडियो का सवालों की कसौटी पर कसा तो बड़े सवाल निकल कर सामने आते है पहला सवाल इस तस्वीर के बाद ये कि आखिर इस वाइरल पोस्ट के पीछे की सच्चाई क्या है इसके पीछे का सच्च क्या है ये बड़ा सवाल है और दूसरा सवाल है कि वाइरल पोस्ट के जरीए लोगों को गुम रहा करने की कोशिश तो नहीं की जा रही ये भी बड़ा और आहम सवाल था, हमने इन दोनों सवालों के पीछे की सचा ही जाने की कोशिश की है, क्या हाकिकत है, आप भी देखिए इस रिपॉर्ट में लेकि कुश दिनों बाद ये मस्जिद वीड है गई थी, इस फोटो को शर्वार हुसैन नाम के बांगलादेशी फोटोग्राफर ने कीचा था, सर्च के दोरान हमें शर्वार हुसैन के इस्टाग्राम पर फाइल मिले, शर्वार ने 29 मार्च 2022 को वारल फोटो को शेर करते हु अगया था, हमारी परताल से ये साफ हो गया कि वारल तस्वीर हाल फिलहाल की नहीं है, बलकि तीन साल पुरानी है, और सोशल मेडिया पर इस तस्वीर को हाल फिलहाल का बता कर भ्रम फ़लाया जा रहा है वैसे बंगलादेश में लगातार मांसूरी बारिश और उफंती नदियों की वज़ा से आई बार से कई लोग हताहत हुए हैं, खवरों के मताबिक इस मिविश्का में बावन लाग से जादा लोग प्रभावित हुए हैं, लोगों को खाने के लिए भोज़ें, साफ पानी, दवा तक मैसर नहीं हो पा रहा है, अरजुन डियोडिया के साथ टीम फ्रेक्ट चेप गुड न्यूस टुड़ेग, और फ्रेक्ट चेप में वक्ते चूटने से ब्रेक का ब्रेक के बाद आपको बताएंगे वारल वेल्ड में और क्या कुछ हो रहा है,